तो अगर आप मुझसे पूछेंगे सबसे सस्ती सेवन सीटर कौन सी है, तो मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि रेनो ट्राइबर है, लेकिन सबसे आरामदायक सेवन सीटर पूछेंगे तो मैं ज़रूर जवाब दूंगा आपको कि वो है रेनो की ट्राइबर। और आज आपको इस गाड़ी में बिठा के दिखाने वाला हूँ सात लोगों को किस तरीके से सात लोग बैठ सकते हैं। और मैं अभी खड़ा हूँ गुरुग्राम के एम जी सोना रोड रेनो पर। और आपको बता दूं, अगर आप यहाँ गाड़ी खरीदने आते हैं ना, सिर्फ Power On Wheel बता दीजिएगा और दिखा दीजिएगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको यहाँ पर सरप्राइज गिफ्ट भी मिल सकता है, तो इसका भी फ़ायदा ज़रूर उठाएं। तो दोस्तों पूरे वीडियो में बात करेंगे रेनो ट्राइबर के इजी ए एम टी के बारे में, क्योंकि रेनो ट्राइबर का इजी ए एम टी बन गया है नई सहूलियत अगर आप बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक से परेशान हैं तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों आइए दिखाता हूँ, सबसे पहले कुछ और बात करें डिज़ाइन की, मैं इसमें सात लोग आ कैसे सकते हैं। तो मैं शुरुआत करूँगा, मेरे पास पूरी की पूरी टीम है और मैं ये गेट खोलता जाऊँगा, काउंट करता जाऊँगा, आप गिनते जाइएगा। अगर मैं ऐसे गड़बड़ हो जाए ना तो आप गिन लीजिएगा। तो चलिए भाई साहब बैठिए, पहला बंदा गया, गिनते जाइएगा, इसलिए बोल रहा हूं सबको कि गिनना जरूरी है। दो लोग गए, चलिए सर ये देखिए, तीन लोग गए और ये चार लोग हो गए हैं। और आइए सर आइए, ये पांच लोग गए पीछे, मतलब अभी इतनी सीट पर दो पंक्तियों में पांच लोग बैठ चुके हैं और मैं बंद कर देता हूं इसे। और एक हमारे साथ मैम है, आइए मैम, कितने हो गए काउंट कर सकते हो आप, छह लोग हो गए। और अब मैं पहनता हूं मास्क, क्योंकि मैं भी बैठने जा रहा हूं, मैं भी दिखाता हूं कितने लोग बैठ सकते हैं इसमें, और फिर मैं आपको अंदर भी दिखाऊंगा कि लोग कितने खुश हैं इसमें बैठकर। और ये हो गए सात लोग। तो दोस्तों बात करते हैं ट्राइबर के डिज़ाइन की। तो आपको बता दूं, डिज़ाइन में अगर आप चाहे मैनुअल की बात करें फिर या फिर ए एम टी की, कोई भी चेंज नहीं मिलेगा। तो मिलता क्या है वो बता देता हूं आपको। प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं और इस सेगमेंट में अगर प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल रहा है तो आप सोच सकते हैं कि आपको क्या मिल रहा है। साथ ही क्रोम का बेहतरीन इस्तेमाल मिलेगा आपको, यहाँ पर भी आपको क्रोम मिल जाता है और यहाँ पर भी आपको सिल्वर की एक पट्टी मिल जाती है। और ऊपर थोड़ा सा पहुँचेंगे तो ये जो ग्रिल है ये आपको रेनो का ग्रिल मिलेगा और यहाँ पर बड़ा सा लोगो मिलेगा और यहाँ पर भी क्रोम का बेहतरीन इस्तेमाल यहाँ पर नज़र आएगा आपको। तो सामने वाला जो डिज़ाइन है ये आपको खुश करता है क्योंकि इसमें बहुत सारी आकर्षक चीज़ें दी गई हैं। तो दोस्तों बात करते हैं इसके व्हील का, और ये आपको पंद्रह इंच का इसमें व्हील मिलता है। और साथ ही आपको बता दूं ये डायमंड कट सिल्वर व्हील है जो कि बहुत अच्छे से इस पर फब रहा है। साथ ही यहाँ पर आपको इंडिकेटर मिल जाता है और ये प्लास्टिक की क्लैडिंग व्हील आर्च के ठीक ऊपर नजर आएगी। तो बात करते हैं साइड प्रोफाइल का, और आपको बता दूं ये सब फोर मीटर एम पी वी है और आर एक्स जेड वेरिएंट है यहाँ पर दिया गया है। और आपको यहाँ पर प्लास्टिक का इस्तेमाल ए बी सी तीनों पिलर पर बढ़िया से मिलेगा। और साथ ही आपको एक रूफ रेल मिल जाता है काले रंग का, और ये जो डोर हैंडल मिल रहे हैं ये बॉडी कलर्ड हैं और साथ ही ओ आर बी एम भी बॉडी कलर्ड है और ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है ये भी बहुत अच्छा है, आपको बता दूं एक सौ बयासी मिलीमीटर का है और ये बहुत अच्छे से अपना काम करती है। थोड़े मोड़े ऊबड़ खाबड़ रास्ते भी ये संभाल लेती है। तो दोस्तों रियर डिज़ाइन की बात करें तो आपको दिखा देता हूँ इसमें क्या क्या मिलेगा। यहाँ पर टेल लैंप मिलते हैं, दो रंगों में नजर आएंगे आपको, व्हाइट और रेड का बढ़िया कॉम्बिनेशन मिलेगा। इसमें हाइड्रोजन बल्ब दिए गए, साथ ही यहाँ पर आपको रेनो अंकित होगा मिलेगा और साथ ही ट्राइबर दिया गया है जो कि बहुत ही प्रीमियम अंदाज में आपको मिलेगा। और यहाँ पर रूफ रेल मिलेगा और ये वाइपर के जो देख रहे हो, वाइपर के लिए जो इस वाले वाइपर के लिए यहाँ से पानी निकलता है। अगर आप इसको क्लीन करना चाहते हो तो यहाँ से वो होगा और ये वाइपर यहाँ पर मिल जाएगा। और साथ ही ये आपको पार्किंग सेंसर यहाँ पर मिल जाते हैं और इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा भी दिया गया है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा भी दिया गया है। और साथ ही यहाँ पर क्या मिलेगा आपको, ये इजी are, इस पे जो आ, ये इजी are इसके एम टी को नाम दिया गया है इस वेरिएंट को, तो लिखा गया है और इजी are energy यहाँ पर अंकित मिलेगा। खोल देता हूँ और खोलने के बाद में आपको छोटा सा एक छोटी सी जगह मिलेगी। और इस सीट की चर्चा बहुत लंबी चौड़ी हुई है और इसके पहले वीडियो में आई मार्क पर जाके देखिएगा, मैं दे दे रहा हूँ वहाँ पर कि किस तरीके से खुलती है। फिर भी एक अंदाज़ आपको दिखा देता हूँ। इस सीट को अगर आप खोलना चाहें तो किस तरीके से निकाल सकते हैं, बहुत ईजी है। आप इसे करिए और कुछ करने की जरूरत थोड़ा आगे कर दीजिए, ये बाहर निकाल दीजिए। अगर तो ये सीट दिखाता हूँ आपको निकाल के, ये आराम से निकल जाता है। देख रहे हैं ये जो दिया हुआ है पूरा साइंस इसी के इर्द गिर्द लिपटा हुआ है। तो अगर आपको समझना पड़ेगा सीट कैसे निकलना, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन जब एक बार आप यूज टू हो जाएंगे तो आप इसे निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं। ज़रूरत ना हो तो इसे घर में रख दीजिए और ज़रूरत है तो लगा के रखिए, सात लोगों को बिठा के यात्रा करवाइए, नहीं तो फिर इसमें सामान रखिए और पांच लोग आराम से बैठिए और गाड़ी जैसे यूज़ करिए ढेर सारे लग्जरी के साथ। तो आइए दोस्तों आपको दिखाता हूँ इस रेनो ट्राइबर के थर्ड रो में बैठकर, और कुछ बहुत ईजी है, मतलब ये करना, इस सीट को फोल्ड करना, इसके बाद में कुछ नहीं करना है। आ जाइए, और मैं थर्ड रो में बैठ गया हूँ। तो अगर मैं थर्ड रो में बैठता हूँ तो आपको बता दूँ कि मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, यानी कि थर्ड रो उनके लिए है जिनकी हाइट बहुत कम है और या फिर बच्चे हैं, थर्ड रो में बैठकर खुश रहेंगे। लेकिन मेरे जैसा व्यक्ति अगर बैठेगा थर्ड रो में तो बहुत मुश्किल होगी, लेकिन मजबूरी में कोई भी बैठ सकता है आराम से बैठ के। अगर थोड़ी मोड़ी दूरी की यात्रा करनी है दस पंद्रह किलोमीटर की तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, लेकिन इससे ज़्यादा की यात्रा करनी है तो आप शिकायत करेंगे यहाँ से बैठकर। लेकिन आप थर्ड रो में बैठे हैं तो यहाँ पर एसी वेंट भी दे दिए गए हैं जिससे आपको दिक्कत ना हो। और थर्ड रो में आप बैठे तो और क्या मिलेगा, यहाँ पर आपको दे दिया गया है बारह वोल्ट का सॉकेट, जो कि आपको मदद करेगा अगर आप फ़ोन चार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी लगा के चार्ज कर सकते हैं। तो थर्ड रो में मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ, लेकिन थर्ड रो मैंने आपको दिखा दिया है। मैं रेनो ट्राइबर के दूसरी पंक्ति में बैठा हूँ और आपको बता दूँ मैं पसीने से तरबतर हूँ क्योंकि उमस बहुत हो रहा है। और अगर मैं इसकी चर्चा करूँगा तो यहाँ बता दूँ यहाँ पर भी आपको एसी फ्लो मिल जाएगा, एसी आपको पिलर पर मिल जाता है और दिया गया है, जिससे इस तरफ का यात्री भी और यहाँ भी आराम से कोई भी बैठ सके। और इसमें आपको आर्म रेस्ट नहीं मिलते हैं, लेकिन ये सीट जो है, हेड रेस्ट जो है आप एडजस्ट कर सकते हैं। हेडरूम देख सकते हैं कि मुझे कितना मिल रहा है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो बहुत सारी लग्जरी आपको मिल जाएगी और इस दरवाजे पर सामान रखने की भी जगह मिल जाएगी। और इसका मैं आपको बता दूँ कि अगर मैं ड्राइव कर रहा हूँ तो ये सीट ऐसी है और मैं बैठा हूँ तो आप देख सकते हैं मुझे कितना लेग रूम मिल रहा है। तो सेकंड रो पर मुझे कोई दिक्कत नहीं, सेकंड रो में बैठ के मैं ट्रैवल कर सकता हूँ। तो अब मैं इसके ड्राइविंग सीट पर बैठा हूँ और मैंने एसी ऑन कर दिया है, आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको एसी मिलेगा जो कि एडजस्ट करना पड़ेगा आपको अपने हिसाब से। और बहुत खूबसूरत यहाँ पर बेंड दिए गए हैं और साथ ही आपको बड़ा सा इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है जिसमें आपको टच मिल जाता है। ड्राइविंग ही कोई भी आपको इस पर अपने सब कुछ पता चलता जाएगा, अगर आपने कनेक्ट कर रखा है तो सब कुछ दिखता चला जाएगा। ट्रिप रिपोर्ट यहाँ देख सकते हैं, इको, कोचिंग, ये सब कुछ नजर आ जाएगा नजर आ जाएगा। यहाँ पर टिप्स वगैरह भी आपको पूरा यहाँ पर मिल जाएगा। एक्सीलरेशन का जितना अगर आप चाहें तो इस गाड़ी से सीख भी सकते हैं और इस पर आपने क्या स्कोर किया है वो भी दिखा देता है। तो इस पर सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। एफ एम प्ले कर सकते हैं आप, फ़ोन भी कनेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर अगर आप कहीं खड़े हैं तो ये दबा दीजिए तो आपका हज़ार्ड लाइट ऑन हो जाएगा। और गाड़ी लॉक करनी है तो ये दबा दीजिए, पूरा लॉक हो जाएगा और यही से अनलॉक हो जाएगा, लॉक अनलॉक। तो यहाँ पर इतने बटन मिल जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील पर कुछ नहीं मिलता है, लेकिन आपको एक बढ़िया स्क्रीन यहाँ पर डिस्प्ले मिलेगा जिसपे आपको बहुत सारी चीज़ें, मतलब रेंज भी गाड़ी की आपको दिखती है। और ये बहुत साफ सफाई से यहाँ पर दिया गया है, तो आप देखोगे तो लगेगा कि एक अच्छे अंदाज में रेनो ने इसे प्रीमियम अंदाज में देने की कोशिश की है। और साथ ही क्या मिलता है आपको, यहाँ पर ग्लोव बॉक्स के दो कंपार्टमेंट मिलेंगे, एक यहाँ मिल जाता है और साथ ही आपको एक यहाँ पर मिल जाएगा। और ये बहुत बड़ा कंपार्टमेंट है, इसका मैं आपको अलग से वीडियो इसमें डाल रहा हूँ, देखिएगा। ये इसमें बहुत सारे खाने दिए गए जिसमें अपने सामान को आप समेट सकते हैं। सीटों के कंफर्ट की बात करें तो आपको बता दूं ये बहुत ही आरामदायक है, मुझे अच्छा थाई सपोर्ट मिलता है। हालांकि ये स्प्लिट नहीं होता, मतलब निकलता नहीं है। ये हेडरेस्ट यहाँ पर जो ड्राइवर साइड में और को पैसेंजर साइड में दिया गया है, लेकिन इसका जो फैब्रिक है बहुत ही लाजवाब टाइप का है। ये देखने में मुझे लगता है कि इस सेगमेंट में सबसे बेस्ट लगता है देखने में, अगर देखने की बात करेंगे। साथ ही डैशबोर्ड की बात करें तो एक हार्ड प्लास्टिक है, यहाँ पर एयरबैग भी आपको यहाँ भी मिलेगा और यहाँ भी मिलेगा। और इसमें आपको सिल्वर एक्सेंट मिल जाता है जो कि बढ़िया इस्तेमाल यहाँ पर किया गया है, नज़र आएगा। आप यहीं से बैठे बैठे अपने रियर व्यू यानी कि ओ आर वी एम को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इलेक्ट्रिकली दिया गया है और चारों विंडो का कंट्रोल आपके हाथ में, यहीं से आप पीछे भी खोल सकते हैं और आगे भी ऑपरेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको यू एस बी पोर्ट मिल जाता है, यानी कि फ़ोन चार्ज करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। साथ ही ऑक्स केबल लगा सकते हैं अगर आप गाना सुनना चाहते हैं अपने मोबाइल से। यहाँ भी कुछ सामान रख सकते हैं, पर्स वगैरह। और स्टार्ट स्टॉप का बटन यहाँ दिया गया है, ये देख लीजिए, यहाँ पर नज़र आएगा आपको। और यहाँ भी सामान रख सकते हैं, दरवाज़ों पर सामान रखने की व्यवस्था दी गई है इसमें। और इसके ठीक नीचे आपको ये कूलिंग नॉब दिया गया है, इसके नीचे अगर आप रखना चाहेंगे पानी की बोतल वगैरह रख दीजिए, हमेशा ठंडी बनी रहेगी। और यहाँ से उसे सेट भी कर सकते हैं, इस यहाँ पर दिया गया है पूरा, आपको जितना चाहिए उस हिसाब से देख सकते हैं। पीछे वाले लोग ऐसे कर अपने आप को एडजस्ट कर सकते हैं इसी के। और साथ ही यहाँ पर बारह वोल्ट का सॉकेट रियर वालों के लिए भी मिल जाएगा। मैं यहाँ से दिखा रहा हूँ, पीछे दिखाना भूल गया था। तो इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ से मिलती हैं। तो दोस्तों आइए आपको चलाकर दिखाता हूँ कि ये रेनो ट्राइबर जो कि अब ए एम टी के साथ आती है, ये कितनी बदली हुई है, इसका नेचर कितना बदल गया है इसमें जब ये ए एम टी में आ चुकी है।
और कुछ चीज़ें।
तो आपको खुशी हो गई जानकर कि इसका जो शिफ्टर है बहुत ही ईजी शिफ्ट करता है, पता नहीं चलता है, तो ये आपको अच्छा लगेगा। और ये ऐसी सेवन सीटर गाड़ी है जिसे मैं सबसे कंफर्टेबल, इस सेगमेंट में सबसे कंफर्टेबल सेवन सीटर बोलता हूँ। और आपको इसे लेके कभी भी आ, दुख नहीं होगा। दुख तब होता है जब आप देखते हो कि इसका आफ्टर सेल बहुत अच्छा नहीं है और किसी जगह पर आपको थोड़ी तकलीफ़ होती है, लेकिन ये पूरी तरह से अपनी वैल्यू क्रिएट कर जाती है गाड़ी। आपको बता दूं जिस तरह से इसका पावर आउटपुट आपको मिलता है वो परफेक्ट है इस गाड़ी पर। और अपने बहुत प्रिसाइजली, मतलब अगर आप अकेले बैठे हैं गाड़ी में तो अलग से आपको पता चल जाएगा कि ये गाड़ी किस तरह से परफॉर्म कर रही है। और जब इसमें पूरा गाड़ी भरी होगी तो थोड़ा सा आपको इसका नेचर में थोड़ा परिवर्तन लगेगा, लेकिन कहीं से भी आपको ये दुखी नहीं करती गाड़ी। ये नहीं लगेगा कि आपने गाड़ी लेकर कोई गलती करी है। आपको इसकी बिल्ड क्वालिटी भी अलग मिलेगी। और मुझे एक चीज़ याद आती है, इसे देखता हूँ कि जैसे रेनो ने क्विड को लॉन्च किया था उस सेगमेंट में और जल बहुत ही जल्दी सफलता हासिल कर ली थी, कुछ ऐसा ही इसके साथ हुआ है। और रेनो ट्राइबर के बारे में ना सिर्फ कोई हर कोई जानना चाहता है, सुनना चाहता है, बल्कि इसे ख़रीदने में भी लोग दिलचस्पी लेने लगे हैं। और इसे बहुत ज़्यादा बोलें कि भारत में सबसे ज़्यादा रेनो के जिस प्रोडक्ट में लोगों की दिलचस्पी है तो वो है ट्राइबर। और हो भी क्यों ना, क्योंकि इसमें आप पूरे परिवार को बिठाकर साथ में चल सकते हैं। आपने देखा, मैंने अपने वीडियो में दिखाने की कोशिश की कि किस तरीके से इस गाड़ी में जब मैंने सात लोगों को बिठाया और कितने आराम से थे। जो इसमें चेंज है, अगर आप रेनो ट्राइबर मैनुअल की बात करेंगे और इसकी बात करेंगे तो इसमें बड़ा बदलाव आपको देखने को मिलेगा। वो सिर्फ ट्रांसमिशन के रूप में देखने को मिलेगा और कुछ भी इसमें नहीं चेंज किया गया है। वैसे भी इसकी ड्राइविंग गुणवत्ता मुझे पसंद रही है और इसमें भी वो सब कुछ नेचर आपको मिल जाता है। और इस जगह पर आप एक बार लगेगा कि आपने गाड़ी खरीद कर अच्छा किया है, आपको बुरा नहीं लगेगा। अगर आपका परिवार सात लोगों का है आपको मिलाकर, या फिर पाँच लोगों का है, तो ये गाड़ी बजट में आपको वो सारे सब कुछ दे जाएगी, वो सारी सुविधाएं दे जाएगी जो आप एक गाड़ी में उम्मीद करते हैं। और इसके पहले ईको, मारुति की ईको की बात करें तो उसमें आपको ये ऐसी सीटिंग की व्यवस्था मिलती थी, लेकिन ये ज़्यादा सेफ़ है, ज़्यादा कंफर्टेबल है और साथ ही ये वैल्यू क्रिएट करती है अपना इस सेगमेंट में। आपको बताऊं, इसका सस्पेंशन का ट्यूनिंग बहुत प्यारा है। मतलब अगर आप किसी स्पीड ब्रेकर से निकल रहे हो और थोड़ा सा अगर आपने ब्रेक अप्लाई किया, ये नहीं कि फटाक से कुदा दिया, तो आप तक उस झटके की जो चोट होती है वहाँ तक पहुँचेगी नहीं, आपके पीठ तक। ये मैं आपके दावे के साथ कह सकता हूँ। और ये है इसकी ड्राइव क्वालिटी। आप जब इसे टर्न कर रहे होते हैं तो वहाँ पे भी मज़ा आता है। इस सेगमेंट के हिसाब से इसमें बहुत ही परफेक्ट इंजन लगाया गया है और जो कंपनी दावा करती है उससे उसका जिक्र मैं नहीं करूँगा, मैं जो मिल रहा है उसका जिक्र करता हूँ। सत्रह से अट्ठारह किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज आराम से मिल जाता है। और मुझे कुछ ऐसे लोग भी मिले जो ये बता रहे थे, क्योंकि मैं जब ये गाड़ी चलाने आया और उन लोगों से मैंने मुलाकात की तो बता रहे थे कि उनको बीस से भी ज़्यादा का माइलेज मिला है। तो वही फिर मेरी बात सार्थक होती है कि माइलेज पूरी तरह से निर्भर करता है कि आप ड्राइव कैसे करते हो। अगर आपकी ड्राइविंग अच्छी है, आप फालतू का एक्सीलरेट नहीं करते हो गाड़ी में जहाँ ज़रूरत ना हो, तो ये गाड़ी आपको अच्छा माइलेज देके जाती है। तो अगर आप गाड़ी खरीदने की सोच रहे हैं और रेनो ट्राइबर के बारे में आपने दिमाग लगाया हुआ था कि ई एम टी आएगी तो ख़रीदूँगा, तो बम्पर टू बम्पर सिटी में आप थके ना, ये गाड़ी इस बात का पूरी तरीके से वादा करती है और आप वहाँ पर डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। डिसअपॉइंट सिर्फ एक जगह करेंगे, अगर आपने गाड़ी ऐसी जगह ले ली जहाँ पर रेनो का सर्विस नेटवर्क नहीं है, तो हो सकता है कि वहाँ पर आपको तकलीफ़ आए और वो तकलीफ़ ऐसी हो जो आप सिर्फ रेनो से फ़ोन करके या मैसेज करके कंप्लेन करते रहें और बोलते रहें कि भैया मेरी इस गाड़ी में दिक्कत हो रही है, प्लीज़ उसे इम्प्रूव करवा दो। तो उनके लिए कोई भी दिक्कत नहीं है जहां पर इसका नेटवर्क है। और आपको बता दूं, रेनो ने बहुत अच्छा काम किया है इस गाड़ी के साथ। रेनो की गाड़ियां मुझे पसंद रही हैं, मुझे रेनो की गाड़ियों में कोई दिक्कत नज़र नहीं आती। मुझे सिर्फ दिक्कत आती है जहां पर वो आती है कि सेल्स नेटवर्क पर ये लोग क्यों मेहनत नहीं करते हैं। मुझे लगता है कि गाड़ियां बेशक कम बनाओ, कम बेचो, लेकिन अपना सेल्स नेटवर्क ज़रूर मजबूत करके रखो। तो दोस्तों ये थी ए एम टी वाली ट्राइबर और इसके बारे में आपने बहुत कुछ सुना, सीटों के बारे में बहुत सारी जानकारी देखी आपने। लेकिन अब मैं बता सकता हूं कि अगर आप इसका ए एम टी खरीदते हैं तो खुश किस जगह पे होते हैं। जब आप बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में होंगे या फिर आप लॉन्ग ड्राइव पे होंगे तो आपको लगेगा ही नहीं आप ए एम टी चला रहे हो, और यही इसकी खूबसूरती है। तो अगर इस सेगमेंट में कुछ अलग करना चाहते हैं, अपने परिवार के लिए कोई गाड़ी कम बजट में देख रहे हैं, तो ट्राइबर खरीद लीजिए, खुश रहेंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप मुझसे कुछ जानना है, जुड़ना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टा हैंडल है अमित डॉट द्विवेदी। सवाल करें और जवाब पाएँ।